Hello friends, today in this video we are going to start our unit 4th and 30th poem from this unit, that is A Book Speaks. हम सब जानते हैं कि जो बुक है वो एक एक्चुअली नॉन लिविंग थिंग है, और नॉन लिविंग थिंग्स बोल सकते हैं क्या? नो। लेकिन एक, ये एक इमेजिनरी पोएम है जिसमें आपको ऐसा दिखाया गया है, बताया गया है कि अगर आपको बुक बोलने लगे तो आपसे क्या बात करेंगे, आपके साथ किस तरह से वो डिस्कशन करेंगे। और इस कुछ लाइंस में, इस पोएम के कुछ लाइंस में आपको बुक क्या करने के लिए कहता है और आप जब बुक के साथ किस तरह का बिहेवियर करते हो जिससे बुक को यानी किताब को दुख होता है, वो उसने अपनी बात आपको शेयर की है। ओके फ्रेंड्स, जनरली हम जब नर्सरी हो या junior KG, senior KG, first से हम बुक के साथ रिलेटेड होते हैं और बुक हमें नॉलेज देता है, है ना। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि इन बुक्स को प्रॉपरली यूज़ नहीं करते, उनके पेज फाड़ते हैं, उनमें जो पिक्चर्स होते हैं उन पर अपने इंक से या पेंसिल से उनको डार्क करते हैं, ट्रेस करते हैं, जिसकी वजह से वो बुक दिखने में अच्छा नहीं दिखता। ओके, और ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसा इस पोएम में बताया है। अगर आपको बुक बोलने लगे तो क्या बोलेगा, देखिए ऐसे ही एक imaginary poem. When you drop me on the floor, I get step on my sides are sore. Floor means क्या? फर्श, जो हमारे घर में होती। जब आप मुझे फर्श पर छोड़ते हो, पढ़ते पढ़ते आपको मम्मी ने बुलाया या आप किचन में गए, कहाँ पर गए, तो जब जहाँ पर आप पढ़ते हो वहाँ पर ही बुक को छोड़ देते हो, तब बुक को कैसा लगता है? बहुत ही मैं नाराज होता हूँ। सोर मीन्स नाराज, दुखी। When you drop me on the floor, I get step on my sides are sore. मुझे बहुत दुख होता है जब आप पढ़ते पढ़ते मुझे फर्श पर ही छोड़ देते हो अकेले, तब मुझे दुख होता है, ऐसे बुक बोल रहा है। Torn out pages make me groan, I feel dizzy if I am thrown. जब पेजेस आप मुझ में से फाड़ते हो उस वक्त मुझे ग्रोन मीन्स क्या? दुख से रोना। And I feel dizzy if I am thrown, जब आप मुझे फेंक देते हो, डिजी मीन्स चक्कर आना, जब मुझे आप यहाँ से वहां फेंकते हो किसी बॉल की तरह, उस वक्त मुझे चक्कर आने लगता है। ये कौन बोल रहा है आपसे? एक book. Every mark and every stain on my covers give me pain. जो कुछ भी आप मुझ पे लिखते हो पेंसिल से या पेन से पिक्चर को ट्रेस करते हो, उस वक्त होने वाला एक एक पेन का पेंसिल का मार्क जो मुझे दाग लगाता है, धब्बा लगाता है, वो मुझे पेन यानी क्या, वेदना, दुख, दुख देता है। जैसे हमारा अगर फ्रेश न्यू क्लोथ हो, हमारा कपड़ा हो, और उस ड्रेस पर अगर किसी ने इंक डाल दी तो हमें कैसा लगेगा? बहुत बुरा लगेगा ना। उसी तरह से बुक को जब उस पर दाग धब्बे लग-, लगते हैं, पेन की इंक लगती है, तो बुक को दुख होता है। पेन मीन्स दुख।
Please don't bend me, if you do I don't want to talk to you. और बुक क्या कहता है कि मुझे पढ़ते वक्त बेंड मतलब फोल्ड करना, उसको मुड़ना है ना, तो आपको उसको बेंड नहीं करना है, प्रॉपरली उसका यूज करना है। जब आप मुझे बेंड करते हो तो मुझे क्या होता है, ऐसा लगता है कि मैं आपके साथ बातें न करूँ, है कि नहीं। जनरली जब हम बुक पढ़ते हैं तो मानो कोई हमारा फ्रेंड हमसे बातें कर रहा है, ऐसे हमें लगता है कि नहीं। लेकिन जब आप उसको अच्छी तरह से यूज़ नहीं करते तो बुक को ऐसा लगता है कि आपके साथ वो बातें नहीं करे, आपको अपना फ्रेंड नहीं माने। But we will both be friends together if you protect me from the weather. हम फ्रेंड्स हो सकते हैं, एक साथ रह सकते हैं, लेकिन कब? जब तुम, वेदर मतलब क्या, एटमॉस्फेयर, आप आस पड़ोस के जो एटमॉस्फेयर है वेदर से जब मेरा प्रोटेक्शन करोगे तब मैं आपको फ्रेंड बनूँगा। मतलब बारिश में उसको भीगने नहीं देना है, अच्छी तरह से कवर लगाने है उसको, okay. And keep me clean so that I look a tidy neat and happy book, okay. और मुझे कभी भी अच्छा नीट टाइडी और क्लीन रखो ताकि मैं आपको एक हैप्पी बुक दिखाई दे सकूँ। जब हमें जून मंथ में जब हमारी स्कूल स्टार्ट होती है उस वक्त जो हमें बुक्स मिलते हैं एकदम नए होते हैं, है ना। लेकिन जब हम उनको यूज़ करते हैं, उसको फोल्ड करते हैं, बेंड करते हैं, उसमें से कुछ पेजेस फाड़ते हैं, बाद में उस पे उसमें जो होने वाले जो पिक्चर्स है उनको डार्क करते हैं, कुछ पिक्चर्स को ट्रेस करते हैं, और इसकी वजह से बुक कुछ ही दिनों में पढ़ने लायक दिखाई नहीं देता है, है ना। इसकी वजह से दुख होता है। और अपनी ये मन की बातें उसने आपके साथ यहाँ पर शेयर की है। यही Poem हम एक बार फिर से देखेंगे। When you drop me on the floor, I get stiff on my sides are sore. Torn out pages make me groan. I feel dizzy if I am thrown. Every mark and every stain on my covers gives me pain. Please don't bend me if you do. I don't want to talk to you. But we will both be friends together if you protect me from the weather and keep me clean so that I look a tidy, neat and happy book. So इस तरह से Poem है। तो हम क्या कर सकते हैं बुक की इस विश के लिए, हमें हमारे बुक्स अच्छी तरह से रखने हैं ताकि हम उनको हैप्पी और फ्रेश हमेशा देख सके। उनको कवर लगाने हैं, उन पर पेन या पेंसिल से कुछ मार्क नहीं करना है, ट्रेस नहीं करना है। ओके फ्रेंड्स, तो ये हुई हमारी Poem. इसमें से कुछ वर्ड्स है उनके एग्जाम्पल, अ, मीनिंग्स हम देखेंगे, इसके साथ कुछ राइमिंग वर्ड्स भी देखेंगे। ओके, यहाँ पर कुछ वर्ड्स और उनके मीनिंग है। ओके, आपको ये आपके नोटबुक में लिखने हैं, इसके पहले भी हमने ये दिए थे। Write it in your notebook. Hard words and its meaning. Floor means फर्श, सोर नाराज दुखी, यहाँ पर groan, dizzy, pain, stain, bend, protect, clean, इस तरह के जो वर्ड्स है, हार्ड वर्ड्स है, डिफिकल्ट वर्ड्स है, उनके मराठी में की मीनिंग आपको दिए हैं। राइमिंग वर्ड्स क्या होते हैं? जिनका प्रोनाउंसिएशन सेम होता है, स्पेलिंग भले ही अलग हो, लेकिन जब हम उनका उच्चारण करते हैं उस वक्त वो हमें सेम इक्वल दिखाई देते हैं, सुनने में इक्वल लगते हैं, है कि नहीं? तो ऐसे वर्ड्स को हम राइमिंग वर्ड्स कहते हैं। इसके पहले भी जो हमने पोएम्स पढ़ी है उसमें भी राइमिंग वर्ड्स हमने लिखे हैं। इस पोएम में के राइमिंग वर्ड्स देखिए, floor sour, groan throne, stain pain, do you, together weather, and last है लुक बुक। ये आपको hard words and its meaning और राइमिंग वर्ड्स आपके नोटबुक में आपको लिखने हैं। Okay friends, workbook page number 99 पर अ बुक स्पीक्स की एक्सरसाइज दी है, असाइनमेंट दी है, जो कि आपको सॉल्व करनी है आपके वर्कबुक में। List question number 1, list the things that make a book unhappy. ऐसी कुछ बातों की लिस्ट बनाइए जिससे बुक अनहैप्पी, दुखी होता है। वो कौन से है? First, dropping the book on the floor, यानी फ्लोर पर बुक को जब हम फेंकते हैं तब उसको दुख होता है। To tear out pages from the books, जब हम उसमें से टीयर आउट मीन्स पेजेस फाड़ते हैं तब बुक दुखी होता है। Putting marks and stains on the book, जब हम कोई मार्किंग करते हैं पेन से, पेंसिल से बुक पर दाग धब्बे लगाते हैं तो दुख होता है। एंड बेंडिंग द बुक, जब हम बुक को बेंड करते हैं उस वक्त दुख होता है। What do you have, what do we have to do to make friends with a book. हमें फ्रेंड्स को अपना, सॉरी, बुक को अपना फ्रेंड बनाने के लिए बुक के साथ हमें क्या करना चाहिए? To make friends with book we must protect the book from the weather, we must also keep it clean so that it is tidy, neat and happy. हमें क्या करना है? बुक का, बुक की जो रक्षा है वेदर से करनी है। इसके अलावा बुक को क्लीन, नीट एंड टाइडी रखना है ताकि वो हमेशा हैप्पी दिखाई दे। Next page, read the following and decide what the book will like और डिसलाइक। बुक को इसमें से क्या लग, अच्छा लगेगा उसके लिए आपको राइट करना है और जो अच्छा नहीं लगेगा उसके लिए क्रॉस करना है। Folding corners of pages, pages के कॉर्नर्स फोल्ड करना अच्छा लगेगा क्या? No. Using a bookmark, bookmark अच्छा लगेगा। Wetting your fingers with spittle when you turn the pages, जब आप पेज को टर्न करते हो उस वक्त आपके थूक का यूज करना अच्छा लगेगा क्या? No. Putting an open book face downwards, book खुला करके उल्टा करके टेबल पर रखना अच्छा लगेगा क्या? नो, जिसकी वजह से बुक फट सकता है। Next question number 4, pick out the rhyming pairs of words from the poem. Rhyming words हमने ऑलरेडी देखे थे, फिर से देखिए, floor sour, groan thrown, stain pain, together weather, look book, do you. Okay, and last question is there, write down words that sound the same as the following but have different spellings and different meaning. अभी ऐसे कुछ वर्ड जिन जो उच्चारण करते वक्त तो सेम लगते हैं लेकिन उनका स्पेलिंग और उनका मीनिंग भी अलग है। देखिए ग्रोन, ग्रोन, ग्रोन मतलब क्या? दुख से चिल्लाना है, दुखी होना, और ग्रोन मतलब बढ़ना, हाइट बढ़ना। P A I N pain मतलब दुख, दर्द, और पी ई एन पेन मतलब जो हम लिखने के लिए यूज करते हो। ओके, थ्रोन मतलब फेंकना, वी थ्री है थ्रो का, और थ्रोन मतलब कांटे। वेदर मतलब एटमोस्फियर, वेदर मतलब इफ के लिए हम वर्ड यूज करते हैं, इफ के लिए, इफ मीन्स वेदर। ओके, तो इस तरह से आपको वर्कबुक पेज नंबर 99 एंड 100 पर का ये भी वर्क कंप्लीट करना है, असाइनमेंट कंप्लीट करनी है। Okay friends, thank you.